प्रिय मित्रों, आज हम VECTOR यानी सदिश राशियों पर बात करेंगे और ये वीडियो विशेष तौर से उन विद्यार्थियों के लिए है जो हिंदी माध्यम में पढ़ते हैं। दरअसल जो बच्चे मात्र अंग्रेजी माध्यम में पढ़ते हैं उनके साथ तो ये वीडियो पहले भी दिए जा चुके हैं और, और भी क्रम से दिए जाते हैं। पर कुछ विद्यार्थियों ने मुझसे कहा, सर हम हिंदी माध्यम में पढ़ते हैं इसलिए हमें बहुत सी भाषाएं कभी-कभी समझ नहीं आती हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपकी जो तकनीकी भाषा है उसका प्रयोग करूं और उससे आपको सदिश राशि का एक वीडियो आपको दे रहा हूं। धीरे-धीरे यदि आपकी आवश्यकता होगी तो इसके और वीडियो भी देता रहूंगा। आइए देखिए, आपने जब किसी भी चीज को पढ़ा, वो सदिश और अदिश, जितनी भी राशियां आप भौतिक शास्त्र में पढ़ते हैं सदिश हैं या अदिश हैं। अदिश कहते हैं जिनमें दिशा नहीं है और सदिश कहते हैं जिनमें दिशा है। अंग्रेजी में इनको VECTORS और SCALARS कहा जाता है और हम इन्हीं बातों की चर्चा करते हैं। अदिश किसे कहते हैं? जिनमें मात्र परिमाण है, कोई दिशा नहीं है। पांच रुपए ये एक अदिश राशि है, रुपए की कोई दिशा नहीं होती है। तीन घंटे यह भी एक अदिश राशि है। तो अदिश राशियों में मात्र परिमाण है, दिशा बिल्कुल नहीं होती है। वैसे जिन चीजों को हम भौतिक शास्त्र में पढ़ते हैं उसका उदाहरण आपको दे दूं मैं, स्थिति, चाल, समय, ये सब हमारे पास अदिश राशियों में है। उसके बाद हमारे को आवश्यकता पड़ती है सदिश राशियों की, जिनके साथ परिमाण के साथ साथ दिशा भी है। मैं बोलूंगा मुझे चार किलोमीटर पूर्व की दिशा में जाना है। अब ये चार किलोमीटर के साथ पूर्व की दिशा जुड़ गई। यदि मैं सिर्फ चार किलोमीटर कहता तो यह अदिश राशि होती, लेकिन मैंने पूर्व की दिशा में मेरा बल लग रहा है तो यह पूर्व की दिशा होगी, पश्चिम दिशा में मेरा बल लग रहा है तो यह पश्चिम दिशा होगी। इस प्रकार दिशा के साथ जो परिमाण की राशियां होती हैं उनका नाम हमने रखा है सदिश राशि। वेग, त्वरण, विस्थापन इत्यादि जो आप पढ़ चुके हैं, मैंने आपको तीन राशियां बताई जो आपने कभी पहले पढ़ी भी होंगी और आज भी आप कहेंगे कि वेग, त्वरण, विस्थापन इत्यादि हमारे पास सदिश राशियां हैं। पर एक प्रश्न बड़ा सीधा होता है कि आपने पढ़ लिया, हाँ जी पढ़ लिया जी, पुस्तक में लिखा था कि स्थिति को, चाल को, समय को आप अदिश राशि माने और वेग को, त्वरण को, विस्थापन इत्यादि को हम लोग सदिश राशि माने, परंतु क्यों? ये कुछ चीजें तो आपने भौतिक की पुस्तक में पढ़ी है, लेकिन और भी चीजें बहुत सी हैं, तो ये पहचान कौन करेगा पहली बात, और दूसरा ये निर्णय कौन करेगा? ये तो है नहीं कि भौतिक शास्त्रियों ने बता दिया कोई पुरानी चीज हमने अदिश और सदिश मान ली। तो आइए आपको समझाते हैं। आपको स्वयं ये समझना है, जिस किसी भी मान में, जिस किसी भी परिमाण में दिशा की आवश्यकता है या दिशा से कुछ प्रभाव पड़ता है, वह सदिश राशि होगी। जिसमें दिशा का प्रभाव नहीं पड़ता वह अदिश राशि होगी। देखिए, ये एक कार खड़ी है आपके सामने, इसके ऊपर दो व्यक्तियों ने बल लगा दिया है। अब ये कार किधर जाएगी, सोचिए जरा। हो सकता है कुछ विद्यार्थी ये कहें कि क्योंकि सर दो बल लग रहे हैं और दोनों अलग-अलग दिशाओं से हैं, इनमें ये चलेगा नहीं। लेकिन ये चलेगी नहीं कार, ये कहना अभी गलत है जब तक आपको यह न पता हो कि दोनों में से कौन सा बल अधिक है। यदि किसी बल का परिमाण अधिक है तो वही महत्वपूर्ण रह जाएगा ना, उसी दिशा में उसको खींच देगा। अब यहां पर अगर आपके पास आप देख सकते हैं बल लगाने के लिए दिशा भी महत्वपूर्ण है। दो व्यक्ति इस कार पर बल लगाएं और वो ऐसा संभव है यदि दोनों इस तरह लगाएं जो आपके सामने लगा हुआ है, तो आप देख सकते हैं ये दोनों बल एक दूसरे के विरोध में है, इसलिए इसका जो लास्ट में अंत में विस्थापन रहेगा वो शून्य रहेगा। लेकिन यदि यही दोनों बल एक ही डायरेक्शन से लगा दिए जाए, एक ही दिशा से लगा दिए जाए, तो इसका विस्थापन भी होगा, चाल भी होगी, त्वरण भी होगा, है ना। तो इसलिए जब यह बल लगाया जाएगा तो उसमें ये क्या है, ये महत्वपूर्ण होने, दिशा महत्वपूर्ण होने के कारण ये सदिश राशि है। आपको स्वयं फैसला करना है। मान लीजिए आप बाजार जाते हैं कुछ सामान लेने के लिए और किसी ने कुछ सामान को इस तरफ से डाल दिया, किसी ने इस तरफ से डाल दिया, घर पर आप झोला लेकर आएंगे तो आपके पास कौन सा सामान बाईं तरफ से डाला, कौन सा दाईं तरफ से डाला, क्या उसका महत्व रहेगा? आप स्पष्ट कह सकते हैं बिल्कुल नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें जितना सामान आपने डाल दिया, अगर थैला नीचे से नहीं फटा है तो इसके अंदर जो सामान डाल दिया वो आपके घर तक पहुंच जाएगा, आपने किसी भी दिशा से डाला हो। इसलिए बाजार से सामान लाना यह अदिश राशि है, सामान डालना अदिश हो गया। तो इसी प्रकार से आपने स्वयं समझना है। भौतिक शास्त्र में आपकी बहुत सी चीजें आपकी ऐसी आती रहेंगी जो सदिश और अदिश होंगी, उनको हम धीरे-धीरे समझते रहेंगे। लेकिन मैंने आपको मूलभूत मंत्र दे दिया कि जिसमें दिशा महत्वपूर्ण होगी, आप स्वयं बोल लीजिए दो घंटे, अब दो घंटे में कौन सी दिशा है, इसीलिए हमारे पास चाल, स्थिति, समय, ये सब हमारे पास अदिश राशियां हैं। आइए अब इस VECTOR को दिखाते कैसे हैं। इस VECTOR को इस तरह जो आपके सामने एक बना हुआ है तीर की तरह, तो तीर की जो नोक है और जो पूंछ है, नोक उसकी दिशा बताती है, पूंछ, इसकी पूंछ से नोक तक की दिशा है, ये समझिए पूंछ से नोक तक की दिशा। और इसको हम लोग इस तरह लिखते हैं, एक VECTOR जैसे ए है, ए के ऊपर एक आपने देखा एक तीर की तरह एरो लगा दिया, इसका नाम VECTOR होता है। तो VECTOR की पहचान यह है, अगर आपको VECTOR बनाना है तो इस तीर की तरह बनाएंगे, और यदि VECTOR लिखना है तो आप ए के ऊपर ऐसे एक तीर लगा देंगे छोटा सा। अब ये एक ए VECTOR है। अब ये सोचिए जो ये वाला VECTOR बना है ये कैसा है, ये क्या इस ए VECTOR से जो पहला बड़ा है उससे बड़ा बना है, छोटा बना है? देखकर आप लगभग कह सकते हैं कि लगभग बराबर ही है, लेकिन फर्क क्या है, इसकी दिशा उल्टी है, क्योंकि आपको बताया पूंछ से लेकर आगे तीर तक की दिशा आपने लेनी है, आपने पूंछ से चोंच तक जाना है, तो पूंछ से चोंच की दिशा इसमें उल्टी हो गई। हम ये कहेंगे अब यही चीज अगर समय में होती तो कोई फर्क नहीं पड़ता दिशा का, लेकिन क्योंकि ये सदिश राशि है इसको माइनस ए कहा जाएगा, ऋण ए कहा जाएगा, क्योंकि इसकी दिशा उल्टी होगी। अगर आप पांच किलोमीटर चल रहे हैं उत्तर की तरफ तो मतलब आप माइनस पांच चल रहे हैं दक्षिण की तरफ, ऐसे समझिए इसको। अब एक और हमने VECTOR बनाया, ये देखिए इसको बना दिया, एक और लिखने का ढंग इसको देखिए, ये बी है VECTOR बना दिया। इसको एक और लिखने का ढंग है जो मैं भी कई बार लिखूंगा और आप भी देखेंगे कि इसमें इस बोल्ड गाढ़े ढंग से लिखा जाता है, समझ रहे हैं आप। बी के दोनों अक्षर देखिए, एक पर आपने तीर लगाया और एक पर आपने गाढ़ा लगा दिया, यह भी VECTOR का तरीका है। अब ये बताइए इसकी दिशा क्या है, क्या इसकी दिशा ए की है या बी की है या माइनस ए की है? आप देखकर बता सकते हैं इसकी दिशा तो ए की है, लेकिन ये ए से बड़ा है, तो लगभग आप ये कह सकते हैं कि इसकी पूंछ से चोंच की लंबाई ए VECTOR से दुगनी है। तो क्योंकि वह लंबाई दुगनी है इसीलिए इसके ऊपर हम नाम रखेंगे टू ए। ऐसे जो थ्री ए तीन गुना बन जाएगा उसकी लंबाई तीन गुना। तो VECTOR में दो चीजें हैं, दिशा और VECTOR का परिमाण। अब ए VECTOR का परिमाण जो है वो दो, दो ए के VECTOR के परिमाण से आधा है, दो ए का परिमाण ए के दुगना है। तो ये VECTOR की पहली बात आपको समझनी है। अब आपको एक बात और समझाएंगे। ये देखिए सदिश या राशियों का योग कैसे किया जाता है। योग का मतलब आप जो VECTOR बनाएंगे चोंच से पूंछ तक का, एक की पूंछ में दूसरे की फिर चोंच जोड़ दीजिए। जैसे ये एक VECTOR रहा ए और मैंने एक VECTOR ये ले लिया बी। अब मैं इनको जोड़ना चाहता हूं, देखिए मैं कैसे जोड़ रहा हूं। ये देखिए मैंने पहले बनाया ए और इसकी चोंच में बी की पूंछ जोड़ दी, ये देखिए। अब जो ए की चोंच से बी की पूंछ तक लगेगा उसका नाम ये है ए प्लस बी।
इसको हम ए प्लस बी कहेंगे क्योंकि आप ए की चोंच में बी की पूंछ जोड़ दी है, तीर की तरह बनता है ये। इसी प्रकार देखिए, अगर मैं पहले बी बनाऊं, ए बनाऊं और इसके बाद बी पहले बना दूं तो भी बी प्लस ए। अब देखिए ये जो सदिश आपका ये तीर बनेगा, अब इसको देख सकते हैं ये पहले के बराबर ही है। तो सदिश राशियों में ए जमा बी करिए या बी जमा ए करिए, बात एक ही है। अब एक और VECTOR देखिए, ये दिशा आप देखिए किसकी है, माइनस ए की है, आपको ध्यान होगा ये माइनस ए है, और ये दिशा किसकी है, बी की है। अब ये क्या बन गया, देखिए आपने क्या किया, ए की चोंच, सॉरी, बी की चोंच में ए की पूंछ डाल दी और माइनस ए की डाली है, तो ये बी माइनस ए यानी बी माइनस ए बन जाएगा इस तरह, इसको ऐसे कहा जाएगा। यदि बी जमा ए करना होता तो बी के ऊपर ए की चोंच लगाते, लेकिन इसमें हमने उल्टा कर दिया, माइनस ए कर दिया, क्योंकि माइनस ए में आप जानते हैं सिर्फ दिशा बदलती है। इसको आप देखिए, ये टू ए है, डबल बना दिया, ए का दुगना, इसका परिमाण दुगना हो गया। अब इसके आगे हमने बी लगा दिया, तो ये जो अब इस टू ए की चोंच से बी की पूंछ तक जो जोड़ा जाएगा वो क्या बनेगा, देखिए टू ए प्लस बी। तो किसी भी सदिश राशियों का योग करना, घटाना, ये दोनों की दोनों चीजें बहुत आसान हैं। VECTOR बना करके यदि आप देखिए, VECTOR को लिखने के दो ढंग हैं, एक इसको आप इस तरीके से लिखा करते हैं और दूसरा निर्देशांक ज्यामिति के तरीके से लिखते हैं, जिसे आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री कहते हैं। मैं आपको अंग्रेजी के शब्द साथ-साथ इसके लिए बताता जा रहा हूं क्योंकि जिन लोगों ने इसके आगे तैयारी करनी है प्रतियोगी परीक्षाओं की, उनको उसके बाद वहां पर ये आवश्यकताएं पड़ेंगी। तो वो ट्रिग्नोमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जिसको है, इसके अतिरिक्त हम त्रिकोणमिति का प्रयोग भी करेंगे इस सदिश राशि को पढ़ने में, वो भी आपके सामने अभी आएगा। यहां तक आप समझ गए हैं। मुझे आशा है इस वीडियो में आप यहां तक की बात पूर्णतया समझ गए होंगे, और अगर ऐसे ही वीडियो आपको और चाहिए तो मुझे बताते रहिएगा, तो हम उसको करते रहेंगे साथ-साथ। इसके अतिरिक्त भी आप मेरे कमेंट बॉक्स में कुछ भी लिख सकते हैं, जिस प्रकार का वीडियो आपको चाहिए, मैं कोशिश करूंगा वह वीडियो आपको देकर आपकी मदद कर सकूं। धन्यवाद।